अस्सलाम वालेकुम आप सबको और हमारे चैनल पर आप सबको जो है वो वेलकम करते हैं। और आज जो है हम पार्ट फोर फ़िफ्थ क्लास की जो है इंग्लिश की वीडियो अपलोड करेंगे। और जो है ऑलमोस्ट जो है हमारा जो है फ़िफ्थ क्लास का जो है वो कोर्स कंप्लीट हो चुका है इंग्लिश और मैथ और उसके साइंस का। सो अभी हम जो है इंग्लिश का पार्ट फोर जो है वो अपलोड आज करेंगे, जिसमें हम आर्टिकल का जो यूज़ होता है और उसका जो कॉन्सेप्ट होता है, जिसमें यूज़ ऑफ़ ए और एन की जो है ऑलरेडी हमने एक वीडियो बहुत उम्दा कॉन्सेप्ट के साथ जो है वो अपलोड की थी और उसकी जो है लिंक भी जो है मैं डिस्क्रिप्शन में आपके साथ शेयर करूँगा और यूज़ ऑफ़ ए और एन एन को आपके साथ जो है उसका रिवीजन भी आज थोड़ा सा करेंगे। और आज जो हमारा मेन टॉपिक है वो यूज़ ऑफ़ जो है द डिफिनेट जो है आर्टिकल है। यूज़ ऑफ़ ए और एन को इनडिफिनेट कहते हैं और इसको डिफिनेट आर्टिकल कहते हैं। हम पहले रिवीजन कर लेते हैं यूज़ ऑफ़ ए और एन का और इसकी ए जो है लिंक भी मैं शेयर करूँगा डिस्क्रिप्शन के आज की वीडियो के अंदर। तो यहाँ पर देखो यूज़ ऑफ़ ए और एन है, तो यूज़ ऑफ़ ए और एन अब हमें पता है किसी भी आ, किसी भी लैंग्वेज के अंदर आ, उसकी जो अल्फ़ाबेट्स होती हैं वो बहुत यानी बिल्डिंग ब्लॉक्स यानी इम्पोर्टेंट रोल प्ले करती हैं। तो ओवरऑल इंग्लिश में भी 26 जो है वो लेटर्स होते हैं, जिसमें पांच वॉवेल्स होते हैं, रिमेनिंग जो है वो कॉन्सोनेंट होते हैं। तो यहाँ पर वॉवेल्स ये रहे, इसमें हमने चार रूल्स हैं ओवरऑल और इसमें पहला रूल ये है कि वॉवेल से जो स्टार्ट हो रहा हो तो उससे पहले हम एन इस्तेमाल करेंगे। यहाँ पर देखो आप, ये जितने भी वर्ड हैं वो वावेल से स्टार्ट हो रहे हैं तो उससे पहले एन का इस्तेमाल हो रहा है। रूल नंबर दो में ये क्या बताता है कि स्टार्ट फ्राम द कॉन्सोनेंट, यानी कोई कॉन्सोनेंट से स्टार्ट हुआ। यहाँ पर देखो केट बैट जग, ये कॉन्सोनेंट से स्टार्ट हो रहे हैं तो बिफोर हम ए का इस्तेमाल करेंगे। ये सिंपल दो रूल्स है। अब जो हम ज़्यादा कन्फ्यूजन होती है कैंडिडेट यानी स्टूडेंट्स को, वो है rule number three and four में। तो start from the vowels but not give the voice of alif. अब यानी उर्दू में या सिंधी में अगर अलिफ़ की आवाज़ कोई लफ्ज़ न दे तो उससे पहले हम ए का इस्तेमाल करेंगे, ना कि एन का इस्तेमाल करेंगे। ये बोल रहा है कि स्टार्ट फ्राम द वावेल, ये वावेल से ही शुरू हो रहे हैं, यू वावेल है, यहाँ पर ई भी वावेल है, ये वावेल से ही शुरू रहे, हो रहे हैं, पर ये अलिफ़ की आवाज़ नहीं दे रहे, तो इसकी वजह से हम यहाँ पर ए का इस्तेमाल कर रहे हैं। ठीक है, इसी तरीके से रूल नंबर फोर क्या कहता है कि स्टार्ट फ्राम द कॉन्सोनेंट, ये कॉन्सोनेंट से शुरू हो रहे हैं बट ये सिंधी या उर्दू में अलिफ़ की आवाज़ दे रहे हैं, तो इससे पहले, पहले जो है हम ए नहीं बल्कि एन का इस्तेमाल करेंगे। ये शॉर्ट कॉन्सेप्ट था इसका। और अब नेक्स्ट हम चलते हैं वो यूज़ ऑफ द यानी डेफिनेट आर्टिकल के ऊपर, जो आज का हमारा टॉपिक है। ये रिवीजन था आज के लिए और इसकी लिंक भी हम जो आज की वीडियो में जो है वो डिस्क्रिप्शन में शेयर करेंगे। अब हम चलते हैं डेफिनेट आर्टिकल जो हमारे पास द है। यहाँ पर देखो इनके कुछ रूल्स हैं और ऑलमोस्ट जो है टेन रूल्स होंगे जो ठीक है, बहुत इम्पोर्टेंट होगा ये रूल्स किसी भी टेस्ट के लिए। सो हम अभी इसको सीखते हैं। अब ये कहता है before the superlative degree. Superlative degree जो हम कल ही जो जो एक वीडियो अपलोड की थी उसमें हमने जो एडजेक्टिव्स का फुली कॉन्सेप्ट सीखा था, जिसमें हमने एडजेक्टिव में तीन डिग्रीज होती हैं, जिसमें तीसरी डिग्री जो होती है सबसे आला और उम्दा जो सुपरलेटिव डिग्री कहलाती है। और उसमें हमने क्या किया कह रहे थे, तो उससे पहले हम जो है द का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है ना। अब यहाँ पर the richest, the smallest, the most beautiful, जो भी सुपरलेटिव डिग्री होगी उससे पहले जो हम क्या करेंगे वो द का इस्तेमाल करेंगे। यह पहला यूज़ होगा। नेक्स्ट रूल क्या है, द डायरेक्शन और पॉइंटेड, यानी किसी खास जगह, शख्स या चीज़ की तरफ इशारा करते वक्त जो हम द का इस्तेमाल करते हैं। ही इज़ द डॉक्टर, वो डॉक्टर है। आई कैम टू मीट, यानी जिससे मैं मिलने आया हूँ ये वो डॉक्टर है, ये डायरेक्शन को पॉइंट कर रहा है, उस डॉक्टर की जानिब जो है वो मुखातिब हो रहा है। यहाँ पर देखो where is the kitchen, kitchen कहाँ है, तो ये किचन डायरेक्शन को शो कर रहा है, किसी खास जगह को पॉइंट कर रहा है, सो हम इसके पहले भी द का इस्तेमाल कर रहे हैं। थर्ड क्या है हमारे पास रूल जो है वो बिफोर द गवर्नमेंट और प्राइवेट प्रोफेशंस, जो हमारे पास सरकारी या निजी अहदेदार होते हैं उससे पहले भी हम द का इस्तेमाल करते हैं। जैसे यहाँ पर देखो the head master, the H M, the head master, the S H O, the S P, the D S P, the manager, the principal, तो इन इन सरकारी या निजी प्राइवेट अहदेदारों से पहले भी हम जो हैं वो क्या करते हैं, द का इस्तेमाल करते हैं। दूसरा हमारे पास लास्ट चौथा नंबर क्या है, मुनफरद अशिया, यानी सबसे मुनफरद हो, जैसे हम नेचुरली जो चीज़ होती हैं जैसे द अर्थ, तो इन इनसे पहले भी हम जो है द का इस्तेमाल करते हैं। The sun, the moon, the sky, the galaxy, the planets E T C, इनसे पहले भी हम जो है वो क्या करते हैं, द का वो इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट देखते हैं क्या है इसमें, बिफोर द टाइम, वक्त से पहले भी हम द का जो है वो इस्तेमाल करते हैं। यहाँ देखो द मॉर्निंग, द आफ्टरनून, ठीक है, उससे पहले भी हम क्या करते हैं, द का इस्तेमाल करते हैं। और फिफ्थ नंबर हमारे पास है द होली बुक्स, ठीक है ना, मुक़द्दस जो किताबें हैं उनसे पहले भी हम द का इस्तेमाल करते हैं, द होली कुरान, ठीक है। और यहाँ पर हमारे पास छठा नंबर है वफ़ादार या पालतू जानदार, जो वफ़ादार होते हैं, जो शौक़ से जो है लोग रखते हैं, उससे पहले भी हम द का इस्तेमाल करते हैं, द हॉर्स, द लाइन, इसी तरीके से। और सातवां नंबर है डायरेक्शन, अतराफ़ को बताए, सिमत को जो है सिमतों को ज़ाहिर करे, the north, the west, the south, the east, E T C, इस वहाँ पर भी हम द का इस्तेमाल करते हैं। और ट्रेन्स जो गाड़ियाँ होती हैं उनसे पहले भी जो हम द का इस्तेमाल करते हैं, the Tezgam, the Awami Express, the Mehran, तो उनसे पहले भी हम द का इस्तेमाल करते हैं। न्यूज़पेपर हो, मैगज़ीन हो, उनसे पहले भी हम द का इस्तेमाल करते हैं, the Jang, the Express, the Kawish.
समंदरों और दरियाओं से पहले भी हम द का इस्तेमाल करते हैं। The Arabian Sea, the Atlantic Ocean, तो ये जो है वो समंदरों के हवाले। द इंडस, ये जो है दरियाओं के नाम। द रावी, उनसे पहले भी हम द का इस्तेमाल करते हैं, ई टी सी। सो आज के लिए इतना। उम्मीद है हमारी वीडियो आपको जो है वो पसंद आई होगी। इंशाअल्लाह नेक्स्ट टाइम जो है नई वीडियो के साथ, और हमारे चैनल को subscribe, like और शेयर लाजमी कीजिए। अल्लाह हाफिज़।